तो my dear student, ये है इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का जियोग्राफी यानी कि भूगोल का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो कि बीए थर्ड सेमेस्टर यानी कि बीए तृतीय सेमेस्टर का है। जो भी स्टूडेंट बीए सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा देकर अब बीए थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा देने वाले हैं, उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि बीए थर्ड सेमेस्टर में आपका जो जियोग्राफी यानी भूगोल का पेपर होगा वो किस प्रकार का आएगा और उसमें क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जाएंगे और कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में इस मॉडल पेपर से आएंगे। तो इन सभी के बारे में आपको जानकारी मिलने वाली है। तो आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है और मैं भरोसा दिला रहा हूँ, आप खुद ही बोलेंगे कि हाँ पर इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिली। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं मॉडल पेपर और उसमें किस प्रकार के question paper आए, मतलब किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में बताते हैं। तो प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, हालांकि ये B A, B S C, B com के सभी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है जो थर्ड सेमेस्टर के हैं यानी तृतीय सेमेस्टर के हैं। सब्जेक्ट जियोग्राफी यानी कि भूगोल है और प्रश्न पत्र का नाम है environment, disaster management and climate change. ये है question paper, प्रश्न पत्र का नाम। तो ये जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में इसकी परीक्षा होने वाली है उन सभी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है, आप चाहे भारत की किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो। इसी तरह आपको दो घंटे या फिर कुछ कुछ यूनिवर्सिटी में तीन घंटे का भी समय दे दिया जाता है, लेकिन ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में दो ही घंटे का समय दिया जाता है। यहाँ पर लिखा होगा जितना टाइम मिलेगा और पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, ये भी लिखा होगा। तो सबसे पहले आपको खंड आ, आ मिलेगा, उसमें अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश भी दी जाती हैं कि कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये आपको ज़रूर पढ़ लेना है। उसके बाद ही उत्तर की ओर बढ़ना है, क्योंकि इसको पढ़ने से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि इसी हिसाब से आपको उत्तर देना होगा। पचास शब्दों में बोल रहा तो पचास से साठ शब्दों में दीजिए। अगर आप दो सौ, डेढ़ सौ या फिर टाइम के चक्कर में आप लोग ज़्यादा उत्तर देने का प्रयास करेंगे, मतलब डिटेल में लिखेंगे, तो आपका समय जो है वो आ, निकल जाएगा और बाद में बोलेंगे कि सर टाइम तो चला गया और टाइम था ही नहीं, वरना तो हम सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आते हैं। और सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट गलती करते हैं वो पहले ही प्रश्न पे करते हैं, यानी पहला ही प्रश्न का उत्तर देने में वो सबसे ज़्यादा टाइम लगा देते हैं, दो ढाई तीन पेज भरने में लग जाते हैं। अति लघुत्तरीय का क्वेश्चन है, पचासी शब्दों में लिखना है तो क्यों फालतू में आप लिख रहे हैं ज़्यादा, पचासी शब्दों में लिख दीजिए, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, ठीक है, और तीन नंबर का है तो तीन नंबर मिल जाएंगे, नंबर का है तो दो नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, तो अति लघुत्तरीय का जो सबसे पहला प्रश्न है कि पारिस्थितिकी तंत्र के अजैविक और जैविक घटकों की व्याख्या कीजिए। ये आप सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है जो आप परीक्षा देने वाले हैं आने वाले दिनों में, चाहे दो हज़ार चौबीस हो, पच्चीस हो, छब्बीस हो, जब भी आप लोग देने वाले हैं, ये आप लोगों के लिए रामबाण क्वेश्चन है। जैविक और अजैविक घटक के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा और प्लस पारिस्थितिकी तंत्र से जुड़ा भी क्वेश्चन आएगा। जैसे कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, पारिस्थितिकी तंत्र की परिभाषा दीजिए, अर्थ बताइए, ये क्वेश्चन बन सकता है। और दूसरा क्वेश्चन यहीं पर बन सकता है कि अजैविक और जैविक घटकों में डिफरेंस बताइए या फिर जैविक और घटकों के बारे में व्याख्या कीजिए, ऐसा प्रश्न बन सकता है। नोट कर लीजिए, इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि वृक्ष विनाश के दुष्परिणाम गिनाइए। मतलब कि अगर पेड़ की अंधाधुंध कटाई हो रही है, या फिर पेड़ लोग काट रहे हैं तो इसकी वजह से आपको या फिर आपके वातावरण में, ठीक है, इससे कुल मिला के नुकसान क्या है, यानी कि वृक्ष विनाश से दुष्परिणाम क्या है, ठीक है। अगर वृक्ष की लगातार या फिर पेड़ की लगातार अंधाधुंध कटाई होगी तो इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, इससे दुष्परिणाम क्या होगा। तो सबसे पहले तो आपका जो एनवायरनमेंट यानी कि वातावरण है, ठीक है, वो पूरी तरह प्रदूषित रहेगा, ठीक है। और साथ साथ में आपको जो एक ऑक्सीजन मिलता है, शुद्ध ऑक्सीजन, वो ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। गर्मी का लेवल जो हमेशा बढ़ा ही रहेगा। तो बहुत सारे अलग अलग दुष्परिणाम हैं और इस वजह से आपको वृक्ष काटने नहीं चाहिए बल्कि लगाने चाहिए, ठीक है। तो आपको पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए और पेड़ लगाइए आप सभी, ठीक है, ताकि जो ऑक्सीजन है उस वो बढ़ता रहे, मतलब कि उसकी मात्रा भी बढ़ती रहे, आपका एक परफेक्ट वातावरण, आपको एक नेचुरल हवा मिले, ठीक है। और साथ साथ में आपको गर्मी भी ना लगे। भाई अगर पेड़ नहीं रहेंगे तो गर्मी रहेगी, सिंपल सी बात है, आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि वायु प्रदूषण से आप क्या समझते हैं। तो वायु प्रदूषण का मतलब हो गया कि जो हवा के माध्यम से प्रदूषित हो रहा है, चाहे वो जो भी चीज़ हो, ठीक है, उसको वायु प्रदूषण कहा जाता है। और वायु प्रदूषण बड़ी बड़ी जो आ, कार होती हैं, बाइक होती हैं, ठीक है, बड़ी हो छोटी छोटी हो सभी से, ठीक है। और साथ साथ में जो कंपनियां बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां चलती हैं और जो भट्ठे होते हैं जिनसे ईंट बनती हैं, इन सभी से जो है वायु प्रदूषण फैलता है, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या है ना, हवा हवा के माध्यम से धुआं हमारे पास आता है, वो वातावरण को प्रदूषित करता है और प्लस वातावरण में रहने वाले, समाज में रहने वाले लोगों को भी इसकी हवा से बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। अगला क्वेश्चन है कि जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न आएगा पक्का, मृदा अपरदन, ये भी हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन है। मृदा प्रदर्शन का मतलब मिट्टी से संबंधित है, ठीक है। मृदा अपरदन के बारे में बताइए, हाई लेवल क्वेश्चन ये भी नोट कर लीजिए। अगला कि ठोस अपशिष्ट प्रबंधन क्या है, ये क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद आने की, तो आप इग्नोर कर सकते हैं। भूकंप का वर्णन कीजिए, भूकंप किसे कहते हैं, भूकंप जो आपदा है इसके बारे में लिखिए। ऐसे विभिन्न प्रकार के भूकंप किन क्षेत्रों में ज़्यादा आता है, ठीक है। तो भूकंप से जुड़े एक दो क्वेश्चन पक्का आएंगे। देखिए ये लघु उत्तरीय में आया, हो सकता है यही प्रश्न आपको भूकंप से जुड़ा थोड़ा डिटेल में पूछा जाएगा, ठीक है, दीर्घ उत्तर में भी आ सकता है, तो नोट कर लीजिए, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है कि अम्लीय वर्षा तथा इसके प्रभाव बढ़िए। अम्लीय वर्षा के बारे में आपको हम आने वाले दिनों में डिटेल से समझाएंगे, हालांकि हमेशा नहीं पूछा जाता, लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, नोट भी कर सकते हैं इसको भी आप लोग। अगला कि जलवायु परिवर्तन के प्रभाव बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। जब जलवायु परिवर्तन होता है तो उससे बहुत बार बहुत ही प्रभाव पड़ते हैं, जैसे कि अचानक से गर्मी हो रही है, अचानक से बारिश होने लगे, अचानक से ठंडक होने लगे, तो इससे क्या बहुत सारे प्रभाव पड़ेंगे, बहुत सारे लोगों को बीमारियाँ आएंगी, बहुत सारे चीज़ें बदलेंगी, ठीक है। तो वही क्वेश्चन है कि जलवायु परिवर्तन से बहुत सारे प्रभाव होते हैं, उनके बारे में लिखना है।
अगला कि ओजोन छिद्र होने के क्या कारण हैं। ओजोन एक परत है, ठीक है, और इसके छिद्र होने के क्या कारण हैं उसके बारे में लिखना। हालांकि क्वेश्चन सेम टू सेम आने की बहुत कम उम्मीद है, लेकिन जो ओजोन है इसके बारे में पूछा जाएगा, जो कि एक परत है, ठीक है, पृथ्वी की। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि हरित गृह प्रभाव को बताइए, ठीक है, और हरित क्रांति या फिर हरित गृह पे क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, तो इसको भी आप लोग नोट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब उम्मीद है आने की, लेकिन कम उम्मीद है, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको अतिलघु उत्तर में देखने को मिलेंगे। इसमें से जो महत्वपूर्ण थे उनके बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी, और जिनकी कम उम्मीद है आने की उनके बारे में भी जानकारी दे दी, और जिनकी हंड्रेड परसेंट गारंटी आने की उनकी भी जानकारी आपको मिल गई। अब आ जाएंगे हम खंडबा की ओर। यहाँ पर आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पर दिशा निर्देश दी गई है, कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि रासायनिक आपदा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो सेम टू सेम क्वेश्चन आने की बहुत कम उम्मीद है, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन जो अगला प्रश्न है, ठीक है, जो कि डिजास्टर है, यानी कि आपदा के बारे में, तो आपदा कई सारे प्रकार की होती हैं और आपदा के प्रकार लिखना है, प्राकृतिक आपदाएं और मानवकृत आपदाएं, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न नोट कर लीजिएगा, आएगा पक्का। जैव विविधता जो कि एक महत्वपूर्ण हाई लेवल का क्वेश्चन पक्का फंसेगा, नोट कर लीजिए इसको भी हंड्रेड परसेंट। पिछले वर्षों में लगातार दो हज़ार इक्कीस से लेकर बाईस तेईस लगातार पूछा जा चौबीस में पूछा, जो आपकी परीक्षा आने वाले दिनों चौबीस पच्चीस में लगी, पच्चीस छब्बीस में लगी, उसमें भी क्वेश्चन आएगा ही आएगा, नोट कर लीजिए, ठीक है। जैव विविधता। अगला है कि टेहरी बांध परियोजना की कमियां लिखिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी आएगा, नोट कर लीजिए। टेहरी बांध परियोजना फिर क्वेश्चन पक्का फंसता है, ठीक है, आएगा पक्का। अगला है कि वातावरण अवक्रमण में मानव की भूमिका, बहुत कम उम्मीद है आने की, तो आप पढ़ भी सकते हैं इसका उत्तर, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी का वर्णन कीजिए। तो जलवायु परिवर्तन से जुड़ा क्वेश्चन कोई ना कोई आएगा, लेकिन ये आप इग्नोर करें इतना, ठीक है, इतने आने की गारंटी नहीं, सिर्फ जलवायु परिवर्तन की गारंटी है कि आएगा। जलवायु परिवर्तन से जुड़ा क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, तय है, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको लघु उत्तरीय में देखने को मिलेंगे। लघु उत्तरीय में जो जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे उनके बारे में मैंने आपको बता दिया, जिनकी कम उम्मीद है उनके बारे में भी बता दिया, जिनकी ज़्यादा उम्मीद है आने की परीक्षा में उनके बारे में भी बता दिया। तो आप लोग इस प्रकार इन सभी का उत्तर तैयार करेंगे और उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी आपको मिली जाएगी भी, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर भी पूरी दिशा निर्देश दी गई है, कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, पूरी जानकारी लिखा आपको पढ़ लेना, ठीक है। ये आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि इसी हिसाब से अगर आप उत्तर देंगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे और आपका टाइम भी, टाइम पर आपका पेपर समाप्त हो जाएगा, यानी कि सभी प्रश्नों को उत्तर दे होंगे तभी टाइम एंड होगा। अगर आप गलती करेंगे तो पता चलता है कि प्रश्न का उत्तर ज़्यादा शब्दों में लिख देते हैं तो टाइम की जो है प्रॉब्लम हो जाती है, कम शब्दों में लिखते हैं तो नंबर कम मिलते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं इनको आपको मेंटेन करके चलना पड़ेगा, क्योंकि आप बीए में तो समझदार हैं तो चीज़ों को ध्यान से समझ के पेपर दीजिए।
अगला प्रश्न है कि नर्मदा घाटी परियोजना पर विस्तार से टिप्पणी लिखिए। तो ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। टिहरी बाँध वाला और नर्मदा घाटी परियोजना, ये दोनों महत्वपूर्ण है। इनमें से कोई ना कोई फंसेगा, हो सकता है दोनों फंस जाए, जैसे कि इस मॉडल पेपर में आए। अगला जो क्वेश्चन प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त, वो है टिप्पणी लिखने के लिए कि बाढ़ के बारे में लिखा है या सूखा। देखिए ये, ये मतलब कि एक ही सिक्के के दोनों पहलू हैं, बाढ़ और सूखा। बाढ़ और सूखा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। बाढ़ के बारे में लिखना है जब पानी ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, सीमित से ज़्यादा, और सूखा, सूखा जब होता है जब जिस चीज़ की हमें ज़रूरत है वो हमको पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल रही है, ठीक है। तो ये बाढ़ और सूखा एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जिनसे जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे आएंगे 99% उम्मीद है पक्का फंसेगा, ठीक है। उसके बाद हम आ जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन के बारे में बताइए और भारत में प्रमुख आपदा प्रवण क्षेत्र कौन से हैं। तो आपदा प्रबंधन यानी कि कोई आपदा आती हो, चाहे मानवकृत हो या फिर प्राकृतिक आपदाएं हो, उसकी व्यवस्था हम कैसे करेंगे, उस चीज़ से हम कैसे आगाह रहेंगे, ठीक है, इसके बारे में आपको लिखना है। और भारत में जो प्रमुख आपदाएं आती हैं वो किन क्षेत्रों में आती हैं उनके बारे में आपको लिखना है। ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है। तो इसी तरह का मॉडल पेपर, question paper जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो देखने को मिलेगा और कुछ इसी प्रकार के प्रश्न भी देखने को मिलेंगे। मैं पर्सनली बोलूँगा आप सभी को, क्योंकि आप हमारे इस चैनल के स्टूडेंट हैं, success2u के, success2u यूट्यूब चैनल के स्टूडेंट हैं और मैं संदीप, आप सभी जानते ही हैं। तो हमारा उद्देश्य यही है और मैं पर्सनली ये भी बोलना ही चाहूँगा कि इस मॉडल पेपर में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं इन सभी का ही आपको उत्तर तैयार कर लेना है। और उत्तर क्वेश्चन बैंक खरीदे तो उसमें मिल जाएगा, फ्रिज खरीदे तो उसमें मिल जाएगा, बुक है तो उसमें मिल जाएगा। अगर कुछ भी नहीं है तो इंटरनेट जिंदाबाद है, गूगल पे जाइए, वहाँ पर सर्च कर लीजिए जो भी प्रश्न का उत्तर आपको चाहिए। उत्तर मिलते ही उसको पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि उसका उत्तर आप बाद में भी पढ़ते रहें जब भी आपकी टाइम मिले, जब भी आपका मन करे। तो इस प्रकार आप अपने एग्ज़ाम की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। बाकी कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछे और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। और इसी तरह की वीडियो आपको हम आ, देते रहेंगे। हर एक सब्जेक्ट की मॉडल पेपर वीडियो, कौन से क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, कौन से आने की संभावना है, कौन से कम है, कौन से ज़्यादा है, ये जानकारी आपको मिलती रहेगी। जय हिंद।